ग्राउंड जीरो खबर के प्रायोज खमा सुपर थर्टिफाइब करिया इंस्टिटूट नीट और नर्सिंग में सबसे ज़्यादा चैन देवाला संस्थार पता थर्ड फ्लोर रमा गोविन पैलेस सिर्मोर चौक रीवा सब्सक्रायब कर चैन तो है। 12 कालि बाजाकर साहीं मता देख सुछाफ करें हमाई साहिता हम अधाने थी सेदार संभालें कर्णिय ग्या कुछने काले चर्द्या किा कुछने संभाने दादे यथा साहब लगा हम आरे संथा अधूदा आफान쵸 य हमाने रμगादwa उधी कर दोदिए जर्वा भाठी कि जो क지 को अ की संघाạnh जिता अमारे जुуб है बर्ल्टेमि ज दो कि जब एउ खुआ कर दो कि अईसे गोद bew धो बाई ज बूहिस अषवने जाम जार्य जगीं है जलेग्कान कर जाहां को ट्रучुम कि अटीद सैं ще्व तर। इस्वर्ष महीं आई तो आई रहा हैं अगर्ष में आई उससे, सब्ने आई एसे जाई जब ढ़न घ्रिदाएं वाय आई तो रहे हैं इसबुदे ड़ोल बंध दोभर हैं लाखों करोड़ की सौवार लेकर के बुद्धी बढ़ानसरा थेती ग्राम पर चरप आया में पदारे ऐसे हमारे लाजय निता जिनने पृतियस नहीं टेसमेही नाग कावाया और बुद्धी बढ़ानसरा का नाम फेरो मित किया है। एसे नेता हमारे बिद्धी पदारे हैं हमारे जनजन के एकसी लाखों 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 प्यानों के भाई वो लाखों लाखों भांजीों के भामा और हमारे लुद्धी बढ़ानसरा की सुझाए। खाल लाखों लाखों लुद्धी बढ़ानसरा की सुझाए। जो ब्लाइब सबाच चेत के अंतरजक आने वाले जिवराज चलो बहाई साब हमारे पतार गए है जोड़ा आफ यह पर यह पहर आपका रहे प्र यह का सुछागा जोगना है रहते हैं मैं सम्मालीय जुगर को चंदरबंट जी जी सिम्मा चुगर जुगर को अविधन पहुचा तो बच्चो का मेरे पहुचा तो भी पुरंद मेरे बाद कोईटा दो तुरत लियो जाएंगे मैं यहां के सर्पन गिराम पर के अपनी बाया सीमा जुगत्सों चंदमाइशी से जिवेदर करूंगा मानिय मुख्मत्री जी का साहर शेजी पाल इजमधी चंद़े का स्वाद्स करांठा शरी सीमा जुगत्सों चंदमण से जी और आगार भी मानिय मुख्मत्री मुख्मत्री का सवारत्स करें करने के लिए मैं श्री जुगल्स की शोड़ी पट्यान साथ से आगरे करता हूं प्रपय वे भी आए और मानीश आंसद मोहदे का स्वागत करने के लिए और सभी कारी करता हूं बड़ी माला से मानी मुख्यमत्जी मोहदे आंसद मोहदे और समस्ता चीजियों का स्वागत करेंगे स्वागत की देरा में मेंद बाईया, रमेर बाईया, जदिन बाईया, हमारे दुबेजी साहित और संतोर्नागरी साहित जो पुद्णी जो अपने बाया के जो परिश्कार करता हूं से निवेदर है कि मानी मुख्यमत्यी असो शाहुजी साहित बड़ी माला से आप स्वागत करें जो अफानी मुख्यमत्यी का वगत हो दाया जो अफानी बाईया वगत हो लाईया, जो अफानी ऑजघराक रार है जो रावटी तरक इ। संभाणिया, हमारे खांस कारकथ्तां और सरुंतम परिश्कार्यी म patents पायाथिए उन्सर रिवजर नहीं के, समट मंका सेंथा, साल सरी पर ये महला पैरा काराब स्वाहद करें, मंज पर उबस्ते सम्भाणिय है, हमारे लोगप्रिय सांसर, सम्भानी रमात्राण भार्डव जी, हमारे जिलाज़ लोगप्रिय स्रीर अमिमांगी जी, संभानिय राझनाज सिंभ लॉक्षी धॉक जी , शंभानिया रगनाज सिंभ भांटी जी, संभानिया शिंख सवाणिय लॉक्षीय गुरूपवरा शंभाजर्या संभानिया Ma случай वादाजी उर संभणिय धादाटर विचहाओ बढदनस पाजिय वहुत निक्षट हैं ठीyk और गोपाली, लोपाल सिंगी नियर हमारे चिरापंजे कर दिछ पदारे हैं, उनके एक साल पूल हुआ है, तार तार जिसो प्रत्य माने मुखमधी का स्वालत करना चाहते हैं, हिसे एक सभक्रीद और सिंगरे करना हिएं, तार जो प्रत्य में। न स्वालत करते हैं, आ कर दो दो कमेक जाःल दो करना चाहते हैं, तार अत्यां कर सोई क्रत्ध करते हैं, खिरेशी हैं, इसोन करते हैं पिखे द्सक्डम कुली कि बढंदू करें, बूड्यारहतो है। संब्हानी नाभापनी थिले संपाद थिले स्य। भीन होटोदक सными शींद थिले संपाद मार्या, सााउर सेवा जर्त कर्झार थिले जुख़ पतेल जी खन्या अधनागर जी, फ्मानियर सेसेनागर जी, सम्मानिय वीरादल कुि सल्वालिजी, सम्मानिय का मेंदाःतला कुछ सम्मानिया खकेalnızा म Şimdiyan Iyan, संभांय कि अऽथाएं काका जी कि आफका महां मत्री मंठाग वंडल झीओग पूर्जर पर सजर शम्माने रामपति नायर जी शम्मानी घर्वान सीम नागर जी शम्मानी असर नलाइं साओ जी प्रगता। मैं उनका मिल्या से धन्यबाद गयाबत करता हूँ सम्मानी है सम्मानी धकुट ठागोजी सही सम्मानी मंचा से यहां पदारे में सक्ता बहुत है सम्मानी फिन का ठागताम रभात है तो यहां से मच से अतर जाएं आप वबिष्पदा ना करें सम्मानी हमारे का थी मैं भी मंगति प्रोधाय सउंसैंसे का थे मैं में उनका कर दो किन पर मतलीा को जो हीाषिय सम्मानी यह सन्मानी रूंसी नाल द внизत Judge विदम निवगतन है, तरफिया आगकर बोलन देने की करपा करें, आशिवां चेल देनी की करपा करें, मारे इस सालसत पो होता है. विदम निवगतन है, विदम निवगतन है, तरफिया आशिवां चेल देनी की करपा करें, मारे इस सालसत पो होता है, एकार जोटा तालियों से मारे इस सालसत पो होता है. हमारे गुला की सबी रोजिकर सायग में माने मुखमनी जगा, बड़ी मारे स्वागत दिया, बहुत आवाद मेट करना चाहते, बहुत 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 धंज्रवां. एक वार सम् नरम्दा मियाकी जै बोलेंगे नरम्दा मियाकी आरे हारे नरम्देश हमारे मद्द, हमारे जन्परिय नेता, मद्द प्रदेश की S.S.C. मुद्ध मंत्री, हमारे चित्वरा के केंद्र, प्रदेश की जन्नायक, आदर्नी सिवराज भहिया का बाया आगमन पर हम सब हार्दिक स्वागत और अव्यंदन करते हैं, एक बात्तालियों भी गड़ड़ाज के साथ सुवराज भहिया का अगमन करें, हमारे बीच में बारती रिंता पार्टी के नेता, इच्छावर के लोग पर ये सुसी विदायक, आदनी करन सिंग जी बर्मा है, तो बत्ते तेयं आपर उनका भी स्वागत करें, आदनी गुरुपलाज जी शरमा, आदनी राजेन सिंगी राज्चूर, अजिमिता निर्मदा भावेलाजी, रगुनार्थ सेंग भाटी जी, रभी माल्मी जी, गोपाल इंजिनेर जी, महेशु पात्याजी, आता राम यादो जी, राजनारण साहू जी, जन्पत के अठ्यक्स मेंद सर्मा जी, हमारे सवी मंदलक के अठ्यक्षिगण, राजू पाल जी, राजेन्द पटेयन लगन पुर्दत के अठ्यक्षिग जी, ति रामगुपान टेलार जी, सबी, मंचपर राजनान सबी सम्मानी नेतागण, पत्रकार नित्रों, मंचपर उपत्र सबी, महनवाब, भाई और बैनों, आज हमारे बीच्वें, हमारे भहिया उपस्तित हैं, उनकी इच्छाती के बेवाया आएं आप लोगों से, मिलें, यहां लाड़नी वेहनानी वहिया की सबाई हुई हैं, ऐसे सभी भाईयों और बैनों को, मैं हाद एक शागत करता हूँ, मित्रोपना फुद्नी विदान सवा, अगर दोजार तीन से पूर देखें, जब मिश्टर मंधाडार का काघ्रेश का सासल हुआ करता हुई हुई हुद्नी विदान सवा की बाया की रहते की, बैरोदा और गोपालपुर की यहां पर सड़कें थी नहीं, बिजली आती नहीं थी, चोवीर गंटे में एक गंटे मिल जाये तो बहुत बड़ी बाप होती थी, बुद्नी आने जाने में भी गंदे दो गंदे लग जाते थे, और बड़फाद में तो जाई नहीं सकते थी, कालिया दे और छोटी नाले नदी नाले पूर हो जाते थे, पित्रों ऐसी विवस्ता को दोहाया चार के बाद, हमारे प्रदेश में, नरम्दा मिया की किरपा से, सिवराज भीया, प्रदेश के मुखिया बने, और बुद्नी विदान सवा के, सभी काम आसानी से सुरू हो गए, बिजली की विवस्ता सुदर गई, सड़कें बन गई, सड़कें की बात करें, तो मैं डबल रोड बन गया, बुद्नी से रेटी का, और अब पोर लाइन बनने वाला है, भीया ने गोशना कर दी है, सेंक्सन भी करा दिया है, कि गोपालपुर से बाड़ी तक, नेशनल हाईवे बने का फोर लाइन, मित्रों बहुत सारे काम हुए हैं, मैया का सलकनपुर धाम बन रहा है, अभी माननी है, सिवराज भीया सलकनपुर आई थे, एक लाज से अधिक सिद्दालू हम पुपस्तित थे, और मैया का सलकनपुर धाम, उज्जैन के महाकाल लोग के तर्थ पर, देवी धाम सलकनपुर में बन रहा है, उज्जैन के लिए भी एक बार भीया का ताली वजा कर अभी नंदन करें। मित्रों, किसानों की अपन बात करें, तो 2003 से पहले, सौसाइटी से जब लोग लेने किसान जाता था, तो 18% व्याज़ दर पर लोग मिड़ता था, जब सिर्वाज भीया हमारे मुक्मंद्री बने, प्रदेश के मुक्मंद्री बने, तो उन्होंने 0% पर उस रिण को किया है, बीच के कालखंड में 15 मेने के लिए कमनलाद की सरकार आई थी, उस समय कहा गया था कि 2,00,00,00 के करजा माप करेंगे, करजा माप तो किया नहीं, उल्टा ब्याज किसानों के खातों में जुड़ गया, किसान डिफाल्टर हो गए, भीया ने वो भी माप किया, और किसानों के खाते में वो रासी आ गई है, बंद वो बहुत से काम हुए है, बिजली के छेतर में विकास हुआ है, सबकों के छेतर में, गाउं गाउं सबक जड़ गई, सजाई के छेतर में काम हुआ रहा है, सारे काम हमारे हुआ हैं, हमाँ लिए शिवराज भीया कल्ब बरच के समान हैं, जो मांगते हैं, बो मिल जाता है, और कुछ जगे तो ऐसा भी होता है, कि भहिया को जब समझ में जाता कि ये चीज कमी है तो वो भी भहिया उसकी पूर्ती कर देते हैं ऐसे हमारे भहिया का हम बाया आगमन पर हार दिक स्वागत और अविननन करके मैं अपनी वाणी को ब्रयाम देता हूँ धन्दवाज जैश्यराम बाया और आसपास की जनता की कारिका में आई मेरी लाडली बहनाओं की और भाण्य भाण्यों की भी और सभी भाईयों की मन्ज पर विराजबान हमारे यसस्वी और लोग्प्रिय सांसत आदनी रमकांत भारगव जी हमारे वरिष्ठनेता इचावर के बिधायक पूर्व मंत्री आदनी करण सिंग बर्मा जी हमारे पूर्व बिधायक और निगम के अध्यक्ष आदनी राजंदर सिंग राजपूत जी हमारे वरिष्ठनेता आदनी स्रीमान गुरुप्रिसाथ सर्मा जी जिला अध्यक्ष रवी जी जिला पंच्यात के अध्यक्ष गोपाल जी बैरगना जी बहादुर मुकाती जी बैन निर्मला जी सर्पंच स्रीमती सीमा जुगल जी आदनी दादा संकलाल साहू जी बरसों पुराने भारती जनता पार्टी के हमारे नेता कारिकरता छोटे लाल काका जगदीश जी असोग जी नागर जी भगवान रमेश जी जुगल भाई मन पर विराजमान हमारे सभी राजु पाल जी मंडल के अध्यक्ष सभी वरिष्ट नेता साथी पदाधी कारिकर्ण और बाया में उपस्थत मेरी बहनों मेरे भाईयों बेटे बेटियों एक अभी बाया की स्कूल में थोड़ा उतार है गड़ा जैसा है तो इस कारिकर्ण के बाद तुरंट देखके उस गड़े की फिलिंग करके उसको बराबर करके अपने बच्चों को देना है ताकि उनको आने जाने में कोई दिक्कत ना हो ये तद्काल प्रभाव से कर लेंगे जो करना है अब चिंदे का भी कर रहा है पैशा में दे तूंगा या अरे आपके प्यार और आशिरवास से दे रहा हूँ या बाया में दाल वैसे ही बन रही यह ऐसी पहले बनती थी अभी लेके जाओंगा दुकान है कि नहीं बाया कि वो दाल लेके जाओंगा खाके भी जाओंगा और गुड़ पट्टी गुड़ पट्टी वैसी जी वैसी है बारिस में गुड़ पट्टी नहीं बनती अज़ा गुड़ पट्टी पहले हमें याद है जब गाओंगा रहते थे तो खिले से ही खले आन से ही दाने ले जाते थे और दुकान डार कहां देते थे और गुड़ पट्टी लेते थे तो दालो गुड़ पट्टी हो अपनी पहचान है आज कई दिनों से मेरी इच्छाती के बायां आऊं तो गासपास के छेतर में गस्तता के कारण मेरा आना नहीं हुआ था आज मैंने बहुत सी बेहनों को भी बुलाया है तो आसा बेहने भोपाल में बैठी मेरा इंतिजार कर रही है लेकिन मैंने का बायां तो मैं जाऊंगा मैं बायां की जन्ता को आसपास की जन्ता को पुड़ाम करता हूँ इस बायां में अपने दाल बाटियां खाई बायाँ बालो या पूरे छेट के बेहनों और भाईों आपने मुझे बच्पन से आसीरवाद दिया आपने प्यार दिया लेकिन मुझे कहती हुगर्व है कि मैंने आपका नाम नीचा नहीं होने दिया पूरे मद्प्रदेश और हिंदुस्तान में आपका नाम प्हलाने की कौ जन्ता की जिन्दगी में वो तकलीफ हैं देख देख के योजनाए मैंने बनाई जैसे मैं देखता था अगर मजदूर बेहन बेटा बेटी को जनम देती थी तो आराम करने का मौका नहीं मिलता था जनम देने के पहले तक मजदूरी करती थी और जनम देने के बाद आठ दि कब आएगा कि मेरी ऐसी बेहनों को आराम करने का मौका मिल जाए और इसलिए मैंने तेह किया कि बेटा बेटी के जनम के पहले चार हजार रुप्या और जनम के बाद बारहाजार रुप्या खाते में डालूंगा ताकि गरीब बेहन भी लड़ू खा ले और घर पर रहकर आरा करने का उसको मौका मिल जाए बीट में कांग्रेस की सरकार आ गई इस सवा साल उनने ऐसी कई योजना बंद कर दी भाईयों और बैनों में देखता था अगर एक्सिडेंट में मौत हो जाए तो परिवार तबह और बरबाद हो जाता था कैसे परिवार की जिन्दगी चले इसक परिवार को देंगे ताकि परिवार की जिन्दगी की डाड़ी चले जाए मैं देखता था हमारे किसान भाई सूखी खेती करते थे तो चितना वोते थे कई बार उतना नहीं काट पाते थे और इसलिए मैं जिद की कि सचाई की विवस्तथा हर गाहों में करने में कोई कसर न आई मेरी बेहनों में देखता था कि पीने के पानी के लिए कई बार बड़ी तकलिफ होती थी हैंड पम पे गाओं में एक तो मुश्किल से हैंड पम खुटते थे कांग्रेस के जमाने में और दिन दिन भर बेटियां बिचारी पानी भरती रहती थी तब मेरे मन में भाव आत था कि आपने छेतर में कोई ऐसा दिन आएगा कि हैंड पम के हत्ते से बेटियों को नहीं लटकना पड़े और घर में पीने का पानी नल से पहुचा दिया जाए और इसलिए बेहनों और भाईयो नर्मदा मया का पानी कोई सोचता नहीं था कि ये भी कभी हो सकता है लेकिन दर्मदा जी का पानी पाइप लाइन बिचाके और घर में टॉटी वाला नल लगाके मैंने देने की कौसिस की ताकि टॉटी खोलो तो जर जर पानी आजा रो गुंड और गगरा भरा जाए हैंड पंप में लाइन ना लगाना पड़े अब छोटे मुटे काम बाकी कई पाना कम पड़ गया वो भी मैं पूरा करवाओंगा लेकिन इमानदारी से बताना अगर में मुख मंतरी नहीं होता तो घर घर नर्मदा मैया का पानी आपाता क्या अरे जोड से बताओ आपाता क्या अभी सडक के लिए आवे दन मुझे अभी भी दिये जाते हैं चारों तर कुड़ा भराती थी के जटक के पहचानते थे चेहरा कौन सा है गाओं गाओं सडकों का जाल विच्ळाने का काम अपने किया आप बताओं अगर मैं मुख मंतरी नहीं होता तो इतनी सडकें बन पाती क्या जोर सबताओं बन पाती क्या फानी हो पानी हो उड़के हो बिजली हो दिकास के काम हो अब ये रोड अपना सीधे गोपालपुर से लेके बुधनी होते हुए बाया रह्टी और बाड़ी तक सांदार फोर लैन बनने वाला है सांदार फोर लैन कोई कल्पना नहीं कर सकता है ये राश्ट्री राजमार्ग में सामिल हो गया ये फोर बनेगा तो सलकनपुर मैं अपनी देवी मया का मंदिर सलकनपुर वाली मया अपने बच्पन से स्रद्धा और आस्था का कैंद्र मेरी बेहनों ऐसा भब मंदिर मया का बन रहा है कि पूरी दुनिया देखने आएगी पूरी दुनिया देखने आएगी और मा की किरपा हम सब प बात करें, इस्कूल हो, पुल-पुली आओ, सरके हो, अस्पताल हो, कोई कसर नहीं छोड़ी, आप बताओ, इतने काम कभी कांगरेस की सरकार में हुए थे क्या, ये भी जोर से बोल के बता हुए थे क्या, सबास साल कमलनाथ और कांगरेस क्या आई, एक पत्थर, एक पत्थरे गिटी नहीं लगी हमारे छेतर में लेकिन अपने लगातार को सिसकी कोई सोचता था कि बुद्नी में मेडिकल कॉलेज बनेगा साड़े साथ सो करोड रुप्या का मेडिकल कॉलेज कोई कल्पना करता था जितने विकास के काम संभब थे सब करने का दिन और रात और पूरे प्रदेस पे कर रहा हूँ पूरा प्रदेस आज बदल रहा है पूरे प्रदेस में भारत सरकार के आकड़े कहते हैं प्रती व्यक्ति आए बढ़के पहले ग्यारा जार थी अब एक लाग चालीस जार रुप्या हो गई बेहनों तुम्हारी जिंदी की बदले इसलिए कई योजना बनाई पहले लागली लक्ष्मी बनाई ताकि बेटी बोजना समझे नहीं था जिसने तै किया कि गरीब बिटिया की साधी में परिवार पर बोजना आए इसलिए बेटियों की साधी करना सुरू की मुख मंत्री कन्या विवार योजना मैंने बनाई हम नहीं तै किया कि सरपंच जैसे चुनाओं मैं भी बेहनों को आधी सीटों पर रिजर वेसन देंगे ताकि मेरी बेहन और बेटियां भी सरपंच बने नगर पालिका दक्ष बने नगर पंचात में जाए जिला पंचात में जाए अगर मैं ये रिजर वेसन नहीं देता जुगल अगर मैं रिजर वेसन नहीं देता तो बन जाती कि असर बने नहीं देता कहेंगा हम लड़ेंगे हम लड़ेंगे तू तो रोटी बना लेकिन हमने तैय किया कि बेहनों को भी गाओं की और सहर की सरकारी चलाने दो कई काम देखो बेटा बेटियों की पढ़ाई के लिए अभी जिनने बार भी में 75% टमब लाए 25-25 जार रुपया में नो उन बच्चों के खाते में डलवाए ताकि वो लेप टाप कम्प्टूटर खरीद के बढ़िया पढ़ाई कर सके छट भी पास करके पाट भी पास करके छट भी में जो बच्चे दूसरे गाओं जाते हैं उनके खाते में भी 45-4 हजार रुपया साइकल के लिए डालने वाला हूं आग भी पास करके नो में जो जाते हैं दूसरे गाओं उनके खाते में भी 45-4 हजार रुपया डालने वाला हूं और अपने बाया के स्कूल में भी हाई इस्कूल में बारवी में बाया हो चाहा और कोई गाओ जो बारवी में एक बेटा और एक बेटी सबसे ज़्यादा नमबर ले चाहिए उसको मामा स्कूटर और स्कूटी दिलवाने वाला है ताकि उस पे बैठ के वो कॉलेज की पढ़ाई करे और एक बात और सुनना यह सब के लिए तैकिया है मैं जानता हूँ हर माबाद किसान हो गरीब हो अपने बेटा बेटी को पढ़ाना चाहता है आग्या बढ़ते देखना चाहता है लेकिन पैसा नहीं होने के कारण कई बच्चों की पढ़ाई अटक जाती है अब मेरी बेहनों और भाईयो और बेटा बेटियो साफ धान से सुन लेना अगर अपनी महनत से मेरे बच्चों का एडमिसन मेधा भी विद्धार थी हो जाके अंतरगत मेडिकल कॉलेज में होगा इंजरिंग कॉलेज में होगा आई आई टी आई आई एम में होगा ला कॉलेज में होगा कहीं भी होगा तो फीस चाहे कितनी भी हो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की फीस होती है आज लाग दस लाग रुपया साल पास साल के पचास लाग बताओ किसानों के बेटा बेटी दे सकते हैं क्या गरीबों के दे सकते हैं क्या तो अब ये फीस बच्चों के मम्मी पापानी भरवाएंगे कौन मरवाएगा अरे जोर से बताओ मामा भरवाएगा पढाते जाओ बच्चों को मामा तो मुख मंत्री है उनकी पढ़ाई में बाधा नहीं आने दूँगा बच्चों की पढ़ाई में कोई बाधा बहनों और भाईों मैं नहीं रहने दूँगा ये पढ़ते रहें, बढ़ते रहें, माता पिता का नाम रोसन करते रहें और अपने प्रदेश और छेतर को आगे बढ़ाते रहें ऐसी अनेकों योजना ही अभी ये क्योजना मैंने शुरू करी बारवी के बाद क्या करें बारवी के बाद बच्चों को काम धंदे की जगवत होती है तो एक तो सरकारी नौक्रियों में भरती का भियान लगातार जारी रहेगा एक लाग भरतीयां अभी कर रहा हूँ पचास जार भरती और करूँगा तो सरकारी नौक्रियों में भी भरती दूसरे हमारे कई बच्चे अगर अपना काम धंदा शुरू करना चाहते हैं तो मुख मंत्री उद्धमकरांटी उजना का लॉन वो दिलवा के उसकी गारंटी मैं लूँगा और ब्याज की सफसिटी भी दूँगा ताकि अपना काम धंदा शुरू कर सके और तीसरे मेरे बेटा बेटियों जिनने बार भी पास कर लिया जिनने आई टी आई कर लिया ऐसे बच्चे उसके बाद क्या करें तो मेरे बेटा बेटियों अगर काम सीखने जाओगे अलग अलग कंपनी में तो एक नई योजना भी चालू कर रहा हूं मुख मंत्री सीखो और कमाओ योजना ये बच्चे काम सीखने जाएंगे और काम सीखने के बदले मामा आठ हजार रुपया इनको दिलवाने का काम करेगा ताकि काम भी सीख जाएं और आठ हजार रुपया से उनका खर्चा भी चल जाएं देखिए मैं मुख मंत्री इसलिए नहीं बना किरसी पे बैठके आनन्द करूं इसलिए बना है कि मैं लोगों की जिंदगी बदलूं मैं आँखों के आँसूँ पहुचूँ मेरी गरीब बहनों हजार रुपया की जरुद भी अगर पढ़ जाती थी दवाई के लिए चाउए बच्चे की पढ़ाई के लिए चाहिए कपड़ों के लिए चाहिए बच्चा के गोद में बैठ गया और कहने लगा मा मुझे सर्ट दिलवा दे बेटी कहने लगी मम्मी फिराग दिलवा दे स्कूल की मेरे कपड़ा फट गया है वो कपड़ा दिलवा दे खिलोना दिल्वा दे, छोटा मुटा और कोई चीज दिल्वा दे या सावन कमईने में जब माएके जाती है तो भाईया के बेटा बेटी आएंगे दोड़के और पकड़के कहेंगे भुआ जी आई है, मेरे लिए क्या लाई है तो बेहने इसी चिंदा में रहती थी कि पैसा की विवस्था कहां से करूँ हजार रुपया के लिए भी परिसान हो जाती थी बताओ बेहनों सही बात है की नहीं आज दिल से बताना अरे सही है तो बताओ सही है की नहीं हजार रुपया, पांस सो रुपया अगर मांगने भी जाए तो कैदत फिर रिष्टेदारी जाए कारे हमारे पास कांसे धरें और ये दर्द मैंने बेहनों बहुत दिनों से देखा था और मैं कई दिनों से सोच रहा था कि कोई ऐसी योजना बना सिवराज कि बेहनों की ये तकलीफ दूर हो जाए एक दिन मैं राज पर सोच चा रहा क्या करूं क्या करूं क्यों कि एक बात साफ है देखो मैं कहने के लिए भाया नहीं हूँ आपके बेटा बेटी मुझे मामा कहते है वो मेरे भांजे भांजी है अब भांजे भांजी है तो ये जो सामने बैठी है ये मेरी बहने हैं सब बताओ बहने हैं की नहीं अरे जोर से बोल के बताओ है की नहीं भाई हूँ मैं अरे बताओ भाई हूँ सगा हूँ की सोतेला और इसलिए मेरे मन में ये बात आई कि भाई भी तो तू भाई है और भाई भी सगा भाई है अब हाई सावन के मैने में अपनी बेहनों को कुछ ना कुछ तो देता ही है राखी बंदवाता है तो पैसा देगा, कपड़ा देगा, कोई सो देगा, कोई दो सो देगा मेरे दिल ने कहा, कि देख अपनी बेहनों की तरफ, क्या तेरा कोई फर्ज नहीं है और मैंने तब सोच लिया कि ऐसी योजना बनाऊंगा क्योंकि साल में एक बार बेहनों के खाते में पैसा डालने से काम नहीं चलेगा बताओ एक बार देने से काम चलेगा क्या नहीं चलेगा और इसलिए मैंने तैय किया एक बार नहीं हर मईने अपनी बेहनों के खाते में एक हजार रुपया मैं डालूंगा ताकि मेरी बेहने मजबूर ना रहे ये मुख मंत्री लाडली बेहना योजना है बेहनो जरा जोर से ताली बजावें बताओ योजन अच्छी है की नहीं अरे जोर से बताओ अच्छी है की नहीं लेकिन सुन ले न यहीं नहीं रुकने वाला देखो एक बात है जो सच्छा यह भाई तुम भी सुनो पैसा अगर होता है तो विस्वास रहता है बताओ भरुसा रहता है की नहीं जेव में पैसा हो तो जरा हिम्मत रहती है तो पैसा तो रखें जवरत पढ़ेगी तो खर्चा कर लेंगे और पैसा नहीं होता तो जी घवराता है मुसीबत में आ गए तो क्या होगा और इसलिए मेरी बेहनों ये पैसा नहीं है ये बेहनों का सम्मान मैंने दिया है बेहनों की इज़त मैंने दिया है उनका स्वाब इमान उनको दिया है और पैसा जब आता है तो इज़त भी बढ़ती है बताओ बढ़ती है की नहीं बढ़ती अब सास भी सोचती है बहु के खाते में एक हजार रुपई आत्वा रहे हैं जरा बहु की रोटी में भी खी चुपड़ दो भाई सास का प्यार बढ़ गाया होगा और पती देब भी अब जरा धंग से बोलते होंगे एक गुड़ू की मम्मी कैसी हो तुँ पैसा आये कि नहीं आये होई क्योंकि बकट जरूरत पे उनका भी काम चलेगा लेकिन मैं यहीं नहीं रुकने वाला मैं पैसे की विवस्था कर रहा हूँ मेरी बेहनों अभी जो पैसा में एक हजार रुपई डाल रहा हूँ उससे पंद्रा हजार करोड रुपे का खर्चा एक साल में होगा पंद्रा हजार करोड कितने पैसे जाएंगे बेहनों के खाते में आज बेहनों से बलवाँगा कितने जाएंगे पंद्रा हजार करोड बताओ मेरे अलावा कोई दे सकता था क्या अरे जोर से बोलो कांग्रेस कभी दे सकती थी क्या मैंने तै किया चाहे कुछ हो जाए मैं तो दूँगा और यहीं तक नहीं रुकूंगा पैसे का इंतजाम कर रहा हूं और इंतजाम करते करते एक के बाद एक चर्णों में धीरे धीरे हजार से बढ़ाके साड़े बारा सो रुपया करूंगा फिर साड़े बारा सो से बढ़ाके पंरा सो रुपया करूंगा फिर पंरा सो से बढ़ाके साड़े सत्रा सो रुपया करूंगा फिर साड़े सत्रा सो से बढ़ाके दो हजार रुपया करूंगा फिर दो हजार से बढ़ाके साड़े बाइस सो करूंगा फिर साड़े बाइस सो से बढ़ाके पचीस सो करूंगा फिर पचीस सो से बढ़ाके साड़े सताइस सो करूंगा और अंत में साड़े सताइस सो से बढ़ाके कितने करूंगा जोर से बोलो तीन हजार करूंगा क्योंकि मैं मानता हूँ कि जब ये तीन हजार रुपया बेहनों के पास होगा तो उनके छोटे बड़े सारे काम हो जाएंगे आँखों में आशू नहीं रहेंगे चेहरे पे खुसी आएगी और वो गर्व के साथ जियेगी स्वाब इमान के साथ जियेगी इज़त के साथ जियेगी मेरे लिए इसलिए मेरी जिन्दगी की सबसे महत्पूर्ण योजना है और ये योड़ ना बना कि मेरी बेहनों मुझे लगता है कि मेरी जिन्दगी सफल हो गई, अब मैं मर भी जाऊँ तो मुझे कोई गम नहीं, क्योंकि मैंने बेहनों की जिन्दगी ठीक करने की कौसिस की, और उसमें मैं सफल हो गया, हमको आगे बढ़ना है, एक बात और, मेरे दिमाग में जो है, कि बेहनों की आमदानी काम धंडा करते हुए, घर का काम काज करते हुए, दस अजार रुपया होनी चाहिए, और स्वासाहता समूह के माध्यम से, आजीब का मिसन के माध्यम से, ये आमदानी बढ़ाने की कौसिस में कर रहा हूँ, या स् साहता समूह की, समूह की बेहने कोन कोने हाथ उठाओ जड़ा, बहुत सी मेरी बेहने समूह की बैठी है, देखो अपन को गरीब नहीं रहना, अपन को मजबूर नहीं रहना, अपन को अब भीरे दीरे अपनी आमदानी बढ़ानी है, उनका बर्णन करने का समय मेरे पास नह मेरी कौसिस है कि काम करते करते एक वहन की घर मइना आंदानी कम से कम एक लाख रूपया होना चाहिए ताकि लगपती किलब ने सिम्मिल हो जाए दस अजार रूपया में उसके लिए हम अलक काम कर रहे हैं समाज का हर बर अवी रमकाम जी किसानों के लिए बता रहे थे 0% बैट पे करजा कमलनाथ ने कई जूटे बादे दिये 5-6 चीज़ें ही मैं आपको बताता हूँ मैं बैनों को जो 16,000 देता था वो बंद कर दिये मर जाते थे एक्सिडेंट में 4,000,000 देता था कमलनाथ में बंद कर दिये मैंने बच्चों को लेप टाप तरे 25-4 रुपया देने का फैसला किया था कमलनाथ में बंद कर दिये बेटियों की साजी करवा दी लेकिन साजी करने के बाद भी बेटियों के खाते में कमलनाथ ने पैसा नहीं डाले कांगरेस ने पैसा नहीं डाले बेटियों को भी जलने का काम किया मैं बुजर्गों को तीरत यात्रा करवाता था तो वो तीरत यात्रा भी इनने बंद कर दी थी मैं पहले रेल से तीरत यात्रा करवाता था अब मैं मुक्मंत्री बना तो तीरत यात्रा फिर चालू लेकिन केवल रेल से नहीं अब हवाई जाज से भी तीरत ले जाओंगा बताओ गरीबों को भी हवाई जाज में बैटना चाहिए की नहीं अरे जोर से बताओ बैटना चाहिए की नहीं और इसलिए हवाई जाज से भी तीरत यात्रा अपनी जारी रहेगी ऐसी कई योजनाएं जो कांग्रेस और कमलनास ने बंद कर दी थी वो सारी योजनाएं फिर चालू कर दी है गाओं गाओं में विकास के काम आज आपने देखे ही कि करोड़ों रुप्यों के विकास के कामों के भूमी पूजारोड सिलार न्यास आज यहां संपन हुए हैं चा इलाके के कई सड़कों के भूमी पूजन के कारिकम संपन हो रहे हैं तो यह सड़के भी बनेगी आज जब मैं बाया आया तो बाया बालों ने मेरे सामने कुछ और मांगे रखी है मैं उन पे भी जर्चा करना चाहता हूं एक तो एक तो नाले का ऐसे बेटा ऐसे पूरी नह होगी मैंने पहले ही कह दिया है यह बीच में जन्ता बैठी इस futureway नगर कोई बात है तो अलग बात कर ले ना 操ल मैंने पहले ही कह दिया कि बच्चों के स्कूल में जो गड़े की सिकायश आई है तुरंत उस bubble को भरने का क्राम किया जाएगा एकवार मेरे साथ convers परतमाता की इसके साथ हिबाए की एक बड़ी समस्या है ना लेके रिटेनिंग बाल और उसका पक्की करण ये पहले भी एक बार प्यास हुए थे लेकिन उन प्यासों में पूरी सफ़कानी बिली अब इसका कलेक्टर इदर आ जाएं जरा कलेक्टर इदर आ जाएं इसकी रिटेनिंग बाल के मामले में तदका निहा का इस्टिमेट बनवा के और मुझे मिल जाएं ताकि इसकी पर्मानेंट व्यवस्था हम लोग कर सकें आपने रिटेनिंग बाल के अलावा सलकनपुर कारीडोर की बात करी हैं यहां आगे बढ़ाने की तो उसकी भी मैं सर्वे क कर वालूंगा एक कच्छरा संग्रहन बाहन चाहिए बड़ा वाला डीजल इंजन वाला तो इसकी विवस्ता भी बाया में करेंगे और अंत्रिक मार्ग लगबग हजार क्लोग हजार मीटर आपने मांगा है तो दो चरणों में यह आंत्रिक मार्ग भी सीमेंट कॉंक्रीट का यहां बढ़वा दिया जाएगा और एक स्तामुदाएक भवन ये भी बाया में बनाने का काम किया जाएगा बाया के अलावा आसपास के गाउं से भी जो आविदन आये हैं उस पर उप्युक्त काम करेंगे मेरे प्रिये बहनों और भाईयों आपने आसिरवाद दिया और उस कारण मुझे ये ताकत प्राप्त हुई कि मैं जन्ता की सेवा के काम कर रहा हूं एक बात के बल कहता हूं कि बताओ जो अपना साथ दे उसका साथ देना चाहिए की नहीं जोर से बताओ देना चाहिए की नहीं तो आज मैं आप से अपील करता हूं मेरे बहनों और भाईयों अगर भारती जंता पार्टी की सरकार अच्छा काम कर रही है, तो मारा भाई और मामा अच्छा काम कर रहा है, मोदी जी अच्छा काम कर रहा है, कर रहे हैं, तो बताएए उनका साथ देना चाहिए कि नहीं, तो आएए, आज बाया में हम संकल्प करेंगे, कि जो हमारे साथ हैं, हम उसके साथ रहेंगे, भाईया का साथ देंगे, मामा का साथ देंगे, भारती जनता पार्टी की सरकार का साथ देंगे, बोले सब तयार हैं, तो अपनी अपनी जगे खड़े होके, अपनी अपनी जगे खड़े होके, दौनों हाथ उपर उठाके, दौ यह नोट-पर उठारण मुठु बांखले भारत मता की जय बोलके मामा भईया और भाजपा का साथ देने का संकर्प लेंगे भारत मता की भारत मता की भारत मता की नर्मदा मैया की हर हर नर्मा दे बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद हार सेकंडी स्कूल में कामर्स की क्लास भी शुरू की जाएगी मझे अभी बताया तो कामर्स की क्लास भी आख हार सेकंडी स्कूल में चालू करेंगे या हास्पिटल तो बनी जाए कि संवेदना और सहरदेता देखिए कि ततकाल उस बेटी को बुला कर मुबाइल नया मुबाइल गिफ्ट कर रहे हैं बेटी निकिता आएं और अपना मुबाइल प्राप्त करें यह मानी मुख्यमंत्री महोदे की सहरदेता और संवेदन शीलता है हम गोरवशाली हैं कि ऐसे स इनको सिंदी कें पांध गुड़ाये के हैं इनको छे लाख रुपे का चेक वितन किया जारा है ताकि यह स्वरोजगार कर सकें और अपना ब्योसाय स्वेम कर सकें छे लाख रुपे की बैंक लिकेज इसके अतरिकते श्रीमती कृष्णवाई अशोक नाराण साहू इनको स्वास्त बिभाग का आयुश्मान कार्ड प्रदाई किया जारा है जिसे यह पांच लाख रुपे तक का हिलाज देश में कहीं भी करवा पाएंगी श्रीमतीलक्ष्पी बाई यादो प्रदाण सिंग यादो इसके विभाग से इंको संबलकार्द प्रदाई किया जारा है और सभी, आपसे लगी सभी सुगिजाने समय गार कानी के बाद, इनको दूले रगे की सिलमत लक्ष्माई या तब और कुमादी मित्या तुदा सुप्राम बाताश अगुर्भाई फर्मादी मित्या को लादे लक्षी उल्ना का फर्माद पत्रमादी कुफिता की बहुतर के दौर बढ़ाएटिया जाना है जन्हें एक ओड नियती इस पर से रगपती बंदे जा रही है और उच्छी सिख्शा बाद करने जा रही है और में सर्वेश पति ली जो नहीं बढ़ाएट अगरी पते रहां कि आखर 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 मेरे रस्टेश पर आखर जो उन्हें लाही है